नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है दुवेक भरत द्वाज आप देख रहे हैं हमारा चलंग अनलॉक टैग जहां मैं हर रोज मोबाल और कंपुटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए डेट सारे वीडियो लेकर आता रहता हूं अगर आप भी हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हम कव टेक्निकल लोग होते हैं उन्हें उसके बारे में ज्यादा पतानी होता है आज हम आपको बताने जा रहे हैं डि यंस डोमें नेम शि 쪽ं क्या होता है क्या काम करता है कैसे आप इसका आ बेसिकली hani स्झे इस्तमाल करके आई ये शुरू करते हैं हम देखाते हैं आपको सबसे पहले हम चलेंगे हमारे सेटिंग्स पर जाने के बाद आप देख रहे होगे यहां आ रहा होगा अधर नेटवर्क्स एन कनेक्शन इसके अंदर जो आप जाएंगे यहां पर क्लिक करने के बाद आप देख रहे होंगे उपर से जो चौता option लिखा हुआ है private DNS, जी हां दोस्तों आज के इस वीडियो में इसी की बात होने वाली है, private DNS क्या होता है, हम क्लिक करेंगे private DNS पर, यहां आप देख पा रहे होंगे, हम आपको देखाते हैं, यह जो चार option है, आप सभी के mobile में यह चार option आएंगे, उपर लि connection की जो है, डिले हो जाए, आप लोग जब इस option पर जाएंगे, तो आपका जो है, यहां पर close पर टिक लगा होगा, और आप लोग का DNS जो है, बंद होगा, किसी किसी के में यह auto भी हो सकता है, लेकिन दोस्तों, जो सबसे अच्छी चीज है, वो है private DNS provider, और private DNS provider का सबसे अच् होता है, internet protocol, IP address किसी number से बना हुआ होता है, और computer को, जब computer को हम लिखते है, google.com, yahoo.com, किसी website का नाम, तो computer को जब machine language में change किया जाता है, तो वो IP address में change होता है, और यह DNS होता है, जो change होकर IP address में बदल जाता है, और IP address जाकर computer को बताता है, कि user क्या मांग रहा है, या क्या पू पूर्मल सी English भाशा में जो है, use होता है, google.com, yahoo.com, facebook.com, youtube.com, कहीं सारे आपने DNS देखे होंगे, इन्हें ही कहा जाता है, domain name system, अब जब आप private DNS कर देंगे, private DNS करने के बाद आपको जो है, यहाँ पर एक नाम देना होगा, नाम देने का तरीका दोस्तों यही है, आप एक बा google.com, आपको जो है DNS के बाद डॉट लगाना है, google.com, यह कोई specific नहीं है, आप चाहें तो yahoo.com, जो भी जिस ब्राउजर का, यह हम कह सकते हैं, जिस search engine का इस्तमान करता हो, उस search engine पर जाकर जो है, आप लोग अपने अपने hostname तेह कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग अक्सर google का ही use क करते हैं, तो हम यहां पर DNS.google.com दे रहे हैं, इसको देने के बाद दोस्तों फाइदा क्या है, आपके और आपकी website के बीच में, Google को यह पता है, कि आपने DNS को private कर रहा है, इसका फाइदा यह है कि आपकी information encrypted way में हो जाएगी, और कोई भी third party application, कोई भी आप देख रहे होंग CAD आजाते हैं, कोई भी pop-up window open हो जाती है, कहीं पर भी कोई cookies का message आने लगता है, यह सावाना जो है, पूरी तरीके से बंद हो जाएगा, क्योंकि Google और आपके बीच में, जितनी भी अब knowledge का आधान परदान, जो pages का website का access होना है, वो सब कुछ एक encrypted way में होगा, encrypted way का मतलब होत इसको जो है trace नहीं कर सकता है, देख नहीं सकता है, इसके दो फाइदे हैं, पहला फाइदा यह आपको कोई भी ऐसा unusual चीजों से आप दूर रहेंगे, दूसरा यह private networking में जब आप आ जाएंगे, तो आप system पर क्या कर रहे हैं, यह सब कुछ जो है, पूरी तरीके से secure हो होती है, तो आपके internet की speed जो है, थोड़ी और जादा बढ़ जाती है, क्योंकि आप जब किसी भी third application पर, third page पर, किसी भी ad break को जब आप नहीं देखेंगे, वो आपके page पर आएगा ही नहीं, तो आपका जो content है, और आपकी जो networking speed है, वो आपके mainly main page पर आ जाएगी, तो जितन हैं, auto भी कर सकते हैं, आप लोग इस वीडियो को जरूर देखें, और अपनी DNS सेटिंग को review करें, DNS क्या होता है, मैंने आपको बताया, यह एक तरह के IP address में change हो जाता है, यह नाम, और computer क्योंकि machine language समझता है, तो machine language में यह उस IP address को convert कर देता है, तो दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो मेरे जो है वीडियो पसंद आया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, मेरा नाम है वेग भारत द्वाज, मैं ऐसे ही, और जो basic वीडियोस है, mobile technologies के, वो रोज लाता रहता हो, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते थैंक यू